जो यह जो यह जो यह जो टेक्नोलोजी है जेनरेटिव एयाइ यह काफी रीजन टेक्नोलोजी है जो इसका जो पहला बिग कमर्सिल प्राजेक्ट आया वो लास्ट येर नॉवंबर यह डिसंबर में आया हमने अप्रिल और अर्ली जून लाँच किया था यह और उसके बाद हमने इंडिया में उसका experiment करना सुरू कर दिया था तो जो इनिशियर जो टेस्ट किया था हमने इंडिया में वो students, teachers, professor के साथ किया था लेकिन इन सारे project को enterprise grade बनाने में थोड़ा time लगता है जिसे कि बड़े-बड़े bank यूज कर सके, uber यूज कर सके, city bank यूज कर सके channel charger यूज कर सके, तो उसके लिए थोड़ा time लगता है तो इसलिए हमने 5-6 महिना time लिया क्योंकि उसको हम secure बना सके जिसे कि privacy maintain कर सके, जिसे कि आपका data secure रह सके और उसके बाद हमने 5 महिन एक बाद release कर दिया दुनिया के लिए तो मेरे साब से जो है, 4-5 महिने का time लेना जिसे कि लोगों की privacy, security security और इन सब को जो है, इन सब के ऊपर time दिया जा सके, इन सब को जो है, proper बनाया जा सके जिसे कि लोग trust कर सके कि उनका data secure रहेगा, data बाहर नहीं जाएगा, यह सारी चीज़े important है, तो इसलिए थोड़ा time लगा तो यह product के पीछे तीन important चीज़े हैं, पहली बात है कि क्या कि बहुत सारे लोग generative AI के उपर काम कर रहे हैं, लेकिन सबसे important चीज़ क्या है, कि privacy or security, कि क्या जैसे कि बड़े-बड़े bank, तो आप उनको data देते हैं, तो वो data बाहर नहीं भीज सकते हैं, आप उनके उपर वरोसा करते हैं, जैसे कि आप bank के साथ काम करते हैं, कि आपका data किसी और को नहीं दे रहे हैं, तो उसका मतलब क्या है, कि अगर हमें उनको support करना है, तो हमको उनके infrastructure के अंदर रहके run करना होगा, data इंडिया से बाहर नहीं जाना चाहिए, data हर इंसान का उसके अंदर रहना चाहिए, आपका data किसी और के moral को train करने में नहीं यूज किया जाना चाहिए, आपका data है, क्या करते हैं, हम फुद train ना करें, उसके लिए होना चाहिए, यह सारी चीजें, privacy, security, enterprise control, यह सारी चीजें जो है, वो हम provide करते हैं, in addition to all the capability that you saw, वो important ह जो कि बाकी लोग का चाहिए, कि आप simple, जो है, internet के ओपर question पूछ सको, तो वो जो है, दे देगा, लेकिन वो data जो आपके document के ओपर हो, जो guaranteed करें कि जो है, जो answer है, वो आपके document के ओपर सही answer हो, तो वो सारी guarantee जो है, यह product देता है, तो यह जो product है, यह सारे languages में available है, तो आप तो यह एक अच्छी चीज किया है, इस particular product में कि आपका जो language का barrier है, इसको वो बिलकुल खतम कर देता है, तो मैं बलाता हूँ, तो जो translation technology जो रही है, इसके पहले की, वो क्या करते है, एक-एक sentence लेते है, और वो sentence को translation करते है, तो उसमें क्या है, कि आपके अगर कुछ गल्ट यह हुई, तो एक sentence में वो कल्तिया फकड़ना बड़ा मुस्किल होता है, इसमें क्या होता है, कि जो generative AI जो technology है, वो पूरे concept को समझता है, बेस्ट अन पूरा input, जो सारा input दिया है अपने, या पूरे document को, और अगर वो आपको समझ में आ गया, और उसके बाद आप answer कर रहे हो, तो यह actually like, यह word-to-word translation नहीं कर रहा है, यह उस concept को समझ रहा है, जैसे कि आप मुझसे हिंदी में सवाल पूछे, और मैं आपको अंग्रेजी में जवाब दू, तो ऐसा नहीं मैं कर रहा हूं कि मैं पहले हिंदी में जवाब निकाल रहा हूं और अंग्रेजी में translate कर रह हूं, ऐसा मैं नहीं कर रहा हूं, मैं सोच रहा हूं और directly English में बोल रहा हूं, तो यह concept वैसा है, तो इसमें translate नहीं कर रहा है, इसमें क्या कर रहा है, कि आपके उसको समझ रहा है और उसके बाद जनरेट कर रहा है, और इस वज़ए से जो है इसमें गलतियां कम होती है, और जितने भी industries हैं, जैसे कि banking, insurance, government, healthcare, इन सब को हम more efficient बना सकें, क्योंकि इन सब यह सारी जो चीजें हैं, यह generally किसको serve करती है, आप लोग को, right, अगर यह सारे लोग इन सब technology को इसमाल करना शुरू करें, तो यह किसका फाइदा है, यह आप लोग करें, इसे आप लोग के लगे, तो इस सब को फाइदा है, तो हमारा क्या goal है, कि to enable जितने भी organizations हैं, वो सारा यह product use करके, सारी दुनिया को बहतर service दे सके, तो हम जो है, इस business में पिछले 7-8 सालों से हैं, अगर आप देखोगे, और हमारे यह सारे customers हैं, हमके बहुत सारे customers हैं, इस पिछले चार्ट पांच सालों के साथ काम कर रहे हैं, तो यह कोई ऐसा offer नहीं है, जो हम बंद करेंगे, कि यह computer science में क्या है, आपको देखोगे, हर साल चीज़ें सस्ती होती जाती है, बाकी चीज़ों में हर साल कीज़ें महंगी होती जाती है, तो actually हमारा prize और हमारा product है, हर साल थोड़ा सस् तो login करने के लिए आपको सरफ email और password के जरूरत है, बस, और, तो वो basically क्या है, पहला 500 credit free है, उसके बाद जो है, हर question depending upon कितने page के ऊपर पूछ रहे हो, तो उसके लिए वो जो है 8 ये 9 पैसे लगते हैं, 7 ये 8 पैसे उपर question करें, लेकिन आप सोचो, कि आप जो है जिससे बड इसका की मुद्धा क्या है, 8 पैसा जो है, काफी सस्ता है, तो ऐसा नहीं है कि जो है बहुत महंगा है, तो जो credit जो हम charge कर रहे हैं, वो हर query के लिए बहुत ही कम है, जो है, बहुत ही कम है, तो chat GPT जो है, वो internet के data के ऊपर लिखा गया है, तो जिसे कि आपको सवाल पूछना ह है, कि इस जीच का सवाल बताओ, तो उसने जो internet से सीखा है, उसके उपर जवाब देता है, और chat GPT बहुत ही अच्छा tool है, उसमें जैसे Google search आप करते हैं, तो internet से जल देता है, लेकिन अगर आपको जो है, जैसे कि आपको जो है property paper खरीद रहे हो, और उसने सारा property का document दिया, आप गूगल से answer नहीं मिलेगा, कि इसमें क्या, आप lawyer के पास जाओ गया, बोलोगे, भाईया, मेरा paper पढ़ो और बताओ कि इसमें सब ठीक ठाक है या नहीं, तो Instabase क्या करेगा, आप Instabase को अपना property paper दोगे, वो आपके paper को पढ़ेगा, और उसके हिसाब से answer देगा, वो internet का answer नहीं देगा, तो ये difference है, क्योंकि हम मारा क्या मानना है, कि internet के लिए अच्छे tool है, Google है, ChatGPT है, वो काफी अच्छे tool है, लेकिन कोई ऐसा tool नहीं बनाया गया है, जो कि आपके document को समझे, और जो answer दे वो based on आपके document के उपर दे, तो वो Instabase करता है, Target audience मतलब bank, इसे bank जो है, आपको लोन देता है, आपके data के उपर, आपका doctor, आपको medication देता है, आपके health history के उपर, तो हमारे जो audience जो है, वो लोग है, जो कि real time में, आपके historical जितने भी unstructured data है, के हिसाब से आपको service देना चाह है, तो उसके लिए बनाया गया है, इसका feedback बहुत ही अच्छा रहा है, तो across all the different industries, banking, insurance, government, the feedback has been great, and we are investing even more and more for all the existing customers, तो इसका feedback हर जगह से, चाहे banking हो, insurance हो, government हो, healthcare हो, health care हो, feedback काफी अच्छा रहा है. Sir, अबी chat JPT के बाद, Gemini भी आ चुका है, आपको बता ही हो, तो इसका हजाद जादर advance होती जादी, तो ऐसे में, आप किसादर से InstraBiz को update हो है, क्या कि कि इना कि कुछ सावे बादी भी पेनल साट प्छा पीछे जाए बादी जाएगा? तो Gemini, ChartGPT, यह सारे जो टूल हैं, यह सारे इंटरनेट डेटा के ऊपर बने हुआ है, इसे कि आपको सर्च करना है, और वो सारे एडवांस होते रहेंगे, और हमारे पास भी जो हमारा जो research team है, वो हमेशा benchmark करता रहता है उसके साफ से, तो यह जो field है, यह हमने जो है, यह ज strategy से बतल रहा है, और यह ज़रूरी है कि हमारा जो product है, वो उसी level पे रहे, जहां पे बाकी सारे top class products है, जैसे देखो, कोई इवन अगर इनसान को भी बोलेगे, लॉयर को, वो ही गलतिया तो करता है, अगर आज किसी को type करने बोलते हैं, वो ही mistake करते हैं, तो हमने जो देखा है, typically, जो है, जो, in general, जो हमने जो benchmark किया है, तो for most basic stuff, like, यह human से जादा बहतर करता है, मतलब 97-98%, लेकिन, अची बात किया है, इसमें, कि अगर जो है, इसको कोई चीज नहीं आती है, तो यह आपको गलास अंसर नहीं देगा, यह बोलेगा कि, भे, I cannot answer you this question, because I don't have the data available, तो य यह बोलेगे, एक app type है, जो internet से connected नहीं है, तो एक clarification में देना चाहता हूँ, कि, actually, काफी लोग question पूचन पूचन है, translation, translation, यह app का translation से कोई लेना देना नहीं है, तो यह translation app नहीं है, यह app आपके document यह आपका data को समझता है, और उससे आप, जिस किसी भी language में सवाल पूचो, उसमें answer देता है, तो आजसे कोई translation नहीं है, समझ रहा है चीजे, और उस answer, basically, under the hood, क्या हो रहा है, कि, it has a very deep understanding capability, and then being able to answer any question, आप answer आप इसी अलग language में पूचो, तो by default translation हो गया, तो आपको translation जैसा अलग रहा है, लेकिन, the capability क्या है, कि, deep understanding of your content. हाँ, तो आजसे बोलोगे कि भाई, ये report पर हो, और मेरे लिए powerpoint presentation बना, तो powerpoint presentation बनाएगा. तो हम नहीं काफी Indian organization से बात की, and we're very encouraged by seeing how many organizations want to be in the forefront of AI. सब लोग AI अपने business में लेना चाहते है, ताकि वो ज्यादा बहतर customer service कर सके, उनका cost भी काम रहे, और नहीं नहीं चीज़े दे पाए. तो we're seeing lot of excitement in India to adopt all of this, and Indian companies are going ahead of the curve, we think, we have all the right ingredients in India, we have the right people, we have the right technology, we have the right funding capabilities. तो फिर, इंडिया के लिए तो, you know, sky is the limit, and I think that we're excited to partner with Indian organizations to adopt AI. I think AI hub, सब के लिए, आप जिससे पूछ रहे थे, target audience, तो मैं ये बताऊंगा, कि आज आप ही लोगों ने demo देखा, तो मैं तावे के साथ कहता हूं, कि आप घर पे जाके तो खोद एक बार इसको पका से कोशिश करेंगे, क्योंकि आपके लिए भी useful है, तो मैं ये मानता हूं कि ये हर इनसान के लिए useful है, क्योंकि आपके वो सबसे पहले तो भार्षा के बारियर को तोड़ता है, और organizations छोटे लेवल के हो या बड़े लेवल के हो, क्योंकि हम सारे security compliant है, आपके data को secure और safe रखते हैं, ये सब के लिए useful है, और जो आज के दिन में start-ups हैं, उनको अपने काम को automate करने के लिए, बहुत ही minimal technical expertise के साथ, वो अपने process को automate कर सकते हैं, जब जो भी document related हो, तो हम पुरे तेश के start-up, students, media people, lawyers, सब को encourage करते हैं, कि आप एक वार AI hub try करिए, इस्तेमाल करिए, और feedback दीजिए, आपका काम इससे आसान होगा.